नमस्कार दोस्तों, Rambaan Aushadhi के यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं, रात को सोने से पहले दूध पीने के आठ अद्भुत फायदों के बारे में। दोस्तों, इन्हें जानने के लिए कृपया आप हमारी वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। दोस्तों, दूध कितना पिया जाए और कब पिया जाए तो आपको लाभ होगा और कब पिया जाए तो हानि होगी, इन बातों को लेकर संशय हर आम इंसान को होता है। अधिकतर लोग जो रात को दूध का सेवन करते हैं, उनके मन में यह संशय होता है कि रात को दूध पीना फायदेमंद होता है या नुकसानदायक। अगर आपको भी यह संशय है तो हम आपको बताते हैं कि रात को दूध पीना आपको कब फायदा पहुंचाएगा और कब नुकसान। दोस्तों, दूध अधिक देर तक गर्म नहीं करना चाहिए। आधा किलो दूध अपने गुणों के अनुसार एक पाव मांस व तीन अंडों से अधिक शक्तिवर्धक है। दूध अपने आप में संपूर्ण आहार है। वैसे तो सुबह लाभदायक होता है, इसका पाचन सूर्य की गर्मी से होता है। अगर पीना जरूरी है तो सोने से तीन घंटा पहले पिए। रात को ज्यादा गर्म दूध पीने से स्वप्न दोष होता है। दोस्तों, दूध में मिठास के लिए चीनी न डालें। मीठा दूध कफ कारक होता है। चीनी मिलाकर पीने से कैल्शियम नष्ट होता है। इसमें प्राकृतिक मिठास होती है। अगर मीठे की जरूरत हो तो शहद, मुनक्का या मिश्री डालें। आयुर्वेद के मुताबिक भी नींद शरीर के कफ दोष से प्रभावित होती है। दूध अपने भारीपन, मिठास और ठंडे मिजाज के कारण कफ प्रवृत्ति को बढ़ाकर नींद लाने में सहायक होता है। मॉडर्न साइंस में माना जाता है कि दूध नींद लाने में मददगार होता है। इससे सेरोटोनिन हार्मोन्स भी निकलता है जो दिमाग को शांत करने में मदद करता है। दोस्तों, बहुत ठंडे या गर्म दूध की बजाय गुनगुना या कमरे के तापमान के बराबर दूध पीना बेहतर है। लेकिन आयुर्वेद के अनुसार रात को सोते समय दूध पीने के मामले में जरूरी शर्त यह है कि शाम का भोजन किए तीन घंटे हो चुके हो ताकि आमाशय खाली हो चुका हो, तभी सोते समय दूध पीने से लाभ होता है, क्योंकि इसे पीने के बाद सो जाने से कोई पदार्थ पेट में नहीं जाता, इसलिए दूध आसानी से पच जाता है और गुण करता है। शहद और दूध दोनों संपूर्ण आहार माने जाते हैं। वैसे तो दूध पीने व शहद खाने दोनों के ही कई लाभ होते हैं, लेकिन दूध और शहद दोनों को साथ लिया जाए तो इनके गुण दो गुने हो जाते हैं। शहद अपने एंटीबैक्टीरियल, एंटीऑक्सीडेंट व एंटीफंगल गुणों के कारण सदियों में प्रयोग में लाया जाता है। दोस्तों, शहद में प्रोटीन, एल्ब्यूमिन, वसा, एंजाइम, एमिनो एसिड, कार्बोहाइड्रेट्स, पराग, केसर, आयोडीन और लोहा, तांबा, manganese, पोटैशियम, sodium, फॉस्फोरस, कैल्शियम, chlorine पाए जाते हैं। साथ ही इसमें बहुमूल्य विटामिन riboflavin, विटामिन A, B one, B two, B three, B five, B six, B twelve तथा विटामिन सी, विटामिन एच और विटामिन के भी पाए जाते हैं। दोस्तों, यह श्वसन संबंधी परेशानियों में भी फायदेमंद होता है। वहीं दूध में A, B, C, D, calcium, protein व लैक्टिक एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इन दोनों के साथ लेने पर कई अनोखे स्वास्थ्य लाभ होते हैं। दोस्तों, रोजाना एक गिलास दूध में दो चम्मच शहद मिलाकर लेने से डाइजेस्टिव सिस्टम में सुधार होता है, कब्ज की समस्या से छुटकारा मिलता है। इसे रोजाना लेने से पेट व आंत से जुड़ी समस्याएं नहीं होती हैं। दोस्तों, दूध और शहद लेने से न केवल स्किन ग्लो करती है बल्कि शरीर को भी आराम मिलता है। प्राचीन समय से ही ग्रीक, रोमन, इजिप्ट, भारत आदि देशों में जवान दिखने के लिए एक एंटी एजिंग प्रॉपर्टी के रूप में दूध व शहद का सेवन किया जाता रहा है। शहद व दूध दोनों ही सूक्ष्म जीवी को खत्म करते हैं। दूध व शहद साथ लेने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, वह स्किन को ग्लो करने लगती है। दूध व शहद को बराबर मात्रा में मिला ले, उतनी ही मात्रा में पानी मिलाकर नहाने से पहले शरीर पर लगाए, इससे आपकी स्किन निखर जाएगी। दोस्तों, तो दोस्तों ये थे रात को सोने से पहले दूध पीने के आठ अद्भुत फायदे। दोस्तों, इन उपायों को अपनाकर आप अपने जीवन में बदलाव कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारी यह जानकारी कैसी लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। इसके साथ ही और अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं, हम आपकी समस्या का समाधान जरूर करेंगे। इसके साथ ही आप हमारे यूट्यूब चैनल Rambaan Aushadhi को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ज़बरदस्त औषधियाँ और नुस्खे लेकर आते हैं जिनको जानकर आप अपना उपचार स्वयं कर सकते हैं और स्वयं चिकित्सक बन सकते हैं। तो दोस्तों, इजाज़त दीजिए, मिलते हैं अगली बार ऐसे ही कुछ रोचक जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम, जय हनुमान।